Hello everybody, today we will discuss about the capacitance. Capacitance of a capacitor. ये capacitance जो है सबसे पहले हम ट्वेल्थ में पढ़ते हैं और ये capacitance होता है कि कितनी एबिलिटी है कैपेसिटर की उस इलेक्ट्रिक फ़ील्ड को होल्ड करने की। इसे आप इंग्लिश फॉर्म में ऐसे कह सकते हैं कि the electrical capacitance of a capacitor is measured the ability to hold the electric charge that called the capacitance. The unit is measured in farad. तो अब हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, एक स्फेरिकल कैपेसिटर ले रहे हैं और उसका capacitance कैलकुलेट करेंगे। वो इस तरीके से है। यहाँ capacitance of an isolated sphere दे रखा है। ये स्फेयर मैंने बना भी रखा है। स्फेयर एक तरीके से आप कह सकते हैं कि ये एक बॉल जैसे स्फेयर और ओ जो है इसका सेंटर है, क्यू चार्ज है, तो इस तरीके से नज़र आएगा। तो इसे आप इंग्लिश फॉर्म में ऐसे कर सकते हैं, considered an isolated sphere conductor of a radius r, the charge Q is uniformly distributed over the entire surface. It is measured is capacitance and it can be assumed that the, it is concentrated at the center of the sphere. The potential at any point in the sphere of the conductor is given by V is equal to 1 upon 4 pi epsilon epsilon time Q upon R, where Q is the charge given and R is the radius. So, and uh, for the capacitance we know that C is equal to Q upon V, putting this value over in this equation. So uh, putting the V value in this capacitance, uh, that is C is equal to Q upon uh, V, putting the value of V and Q, Q get cancelled and we got this value. This goes in numerator. या आप कह सकते हैं इस तरीके से कि एक स्फेयर है, यहाँ पर स्फेयर में आप चार्ज क्यू दिया है और ये पूरा यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट, यूनिफॉर्मली यानी इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड हुआ है। और आप ये कह सकते हैं इसमें जो पोटेंशियल डिफरेंस कैलकुलेट करेंगे वो आएगा V is equal to one upon four pi epsilon times Q upon R. ये पोटेंशियल ऑफ formula मालूम होता है। और V की वैल्यू जो दे रखी, C की वैल्यू जो दे रखी है वो होती है C upon Q upon V। V की वैल्यू पुट करी, Q से Q cancel और ये न्यूमरेटर में चला जाएगा। तो C is equal to four pi epsilon times R जो है capacitance of an isolated sphere आ जाएगा। इसके अंदर कई चीज़ें देखने वाली ये है कि एक तो ये कैपेसिटर जो है ये स्फेयर है और मेजर जो करेगा ये फैराड में करेगा और यूनिफॉर्मली जो है पोटेंशियल कहीं पे भी आप कैलकुलेट करेंगे तो इतना ही आएगा, कहीं पे भी इस कोने पे कैलकुलेट करेंगे तो इतना ही आना चाहिए। और ये formula भी याद होना चाहिए आपको। इसके बेस पे एक numerical दो यूनिवर्सिटीज़ में पूछा गया है, एक तो हिमाचल और एक हरियाणा, जो कि इस तरीके से है। It is assumed that the earth to be spherical conductor of radius, ये रेडियस ऑफ the earth दे रखा है, कैलकुलेट the capacitance हमसे पूछा गया है। हरियाणा और हिमाचल में तो 1998 में, 1998 में पूछा गया है। तो capacitance का formula हमें मालूम होता है, that is C is equal to, जो कि मैंने अभी पिछला कैलकुलेट करा है, C is equal to four pi epsilon R. R की वैल्यू जो है किलोमीटर में दे रखी है तो हम मीटर में कर देंगे, तो इसकी वैल्यू रखेंगे nine into ten power nine और into one upon into six point four into ten power six, kilometre को मीटर में कर दिया तो ये वैल्यू आएगी microfarad, that means seven eleven microfarad, microfarad जो है ये अर्थ का capacitance आएगा। तो हमको ये कैलकुलेट पूछा गया था।
और आज के लिए बस इतना ही। जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर दें, शेयर करें और लाइक करें, जिससे कि उन्हें मेरे आने वाले वीडियोस के अपडेट्स मिलते रहें। ये ज़्यादातर मैं क्लिप्स इधर लिए डालता हूँ कि कुछ स्टूडेंट का बेस स्ट्रांग नहीं है और ना ही उनके पास इतने समर्थक हैं कि उनके पास गुड बुक्स हों, अच्छे टीचर हों, तो उससे वो क्लिप से देखें और अपना स्ट्रॉन्ग PHYSICS बेस बनाएं, जिससे कि वो अपना भविष्य उज्जवल बनाए। ये क्लिप्स ज़्यादातर उन वीक स्टूडेंट के लिए है जिनके पास पैसे नहीं हैं या फिर उनके पास बुक्स नहीं है, तो जिससे कि उनका मार्गदर्शन हो सके और वो अपना फ्यूचर में अपना ब्राइट फ्यूचर बना सके। आज के लिए इतना ही, thank you.